Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग अक्टूबर माह के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं करंट अफेयर के, उन प्रश्नों को इस वीडियो में एक बार देखेंगे। और ये प्रश्न बड़े इंपॉर्टेंट हैं और आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में ये प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो पूरा वीडियो आप लोग ध्यान से देखिएगा, बहुत ही छोटा सा वीडियो है लेकिन बहुत ही सारगर्भित है। तो आपका जो पहला क्वेश्चन है कि आईफा अवार्ड्स 2024, देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आईफा अवार्ड 2024, इसमें जो बेस्ट फिल्म चुनी गई है ये फिल्म है एनिमल, ठीक है। हालांकि फिल्म मुझे पसंद नहीं आई थी, लेकिन यह फिलहाल सर्वश्रेष्ठ फिल्म चुनी गई है आईफा अवार्ड्स में। तो एनिमल मूवी को मिला है बेस्ट मूवी का अवार्ड। इसके अंतर्गत देखो चार बातें आपको याद रहनी चाहिए। बेस्ट फिल्म ये एनिमल को दिया गया है और इसके डायरेक्टर कौन है? संदीप रेड्डी वोंगा। बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है शाहरुख खान को जवान मूवी के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया है रानी मुखर्जी को Mrs Chatterjee in Norway movie के लिए। और बेस्ट डायरेक्टर चुने गए हैं विधु विनोद चोपड़ा बारहवीं फेल मूवी के लिए। और ये भी याद रखना कि 2024 में आईफा अवार्ड का यह चौबीसवां एडिशन था। तो 2024 में चौबीसवां एडिशन और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? अबू धाबी यूएई में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चौवनवें Dada Saheb Phalke life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखो फ्रेंड्स, चौवनवां दादा साहब फाल्के अचीवमेंट अवार्ड ये प्रदान किया गया है मिथुन चक्रवर्ती को। तो ये जो अवार्ड है ये 2022 का है, जो कि 2024 में दिया गया है Dada Saheb Phalke life time achievement award, और ये क्रम में चौवनवां होगा। ये किसको मिला है? मिथुन चक्रवर्ती को। और आपको ये भी पता होगा कि 2019 में यह अवार्ड अमिताभ बच्चन को मिल चुका है। अगला क्वेश्चन भी मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, 2024 का शस्त्र रामानुजन पुरस्कार किसे प्रदान किया जाएगा? तो शस्त्र रामानुजन पुरस्कार ये दिया जाएगा अलेक्जेंडर डेन को। किसको? अलेक्जेंडर डेन को। और अलेक्जेंडर डेन ये कहाँ से हैं? तो ये यूएस से हैं। और ये जो शस्त्र रामानुजन पुरस्कार है यह गणित के क्षेत्र में 32 वर्ष से कम आयु के व्यक्ति को प्रदान किया जाता है। 2023 में यह अवार्ड किसको मिला था? रुगजियांग झांग को मिला था। तो ये भी याद रखना, 2023 में मिला था रुगजियांग झांग को, और अब 2024 में किसको दिया गया है? अलेक्जेंडर डन को। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। हाल ही में चर्चा में रहे स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत कब हुई? तो फ्रेंड्स 2024 में स्वच्छ भारत अभियान ने 10 वर्ष पूरे किए हैं। तो यहाँ पर एग्जाम के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा कि इस योजना की शुरुआत कब हुई थी। तो याद रखना कि 2 अक्टूबर 2014 को इस योजना की शुरुआत की गई थी, स्वच्छ भारत अभियान की। हाल ही में नीति आयोग द्वारा महिला उद्यमिता चैप्टर पाने वाला पहला राज्य बन गया है तेलंगाना। ठीक है, तो नीति आयोग का जो महिला उद्यमिता चैप्टर अवार्ड है ये प्रदान किया गया है किसको? तेलंगाना को। उद्देश्य क्या है? विभिन्न क्षेत्रों में महिला उद्यमियों को बढ़ावा देना।
और फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा कि हाल ही में वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमी फोरम 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो अक्टूबर के महीने में वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमी फोरम का आयोजन दुबई में किया गया। और याद रखिएगा कि 2024 में वर्ल्ड ग्रीन इकोनॉमी फोरम का यह दसवां संस्करण था। इसका आयोजन दुबई में हुआ, उद्घाटन किया गया था शेख मोहम्मद बिन रशीद अल मखतूम के द्वारा। और इसकी एक थीम भी है, ग्लोबल एक्शन को सशक्त बनाना, अवसरों को खोलना और प्रगति को आगे बढ़ाना। देखो फ्रेंड्स, ये जो पूरी पीडीएफ है ये मिल जाएगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर, तो एक बार Telegram channel study with Gyan Prakash पर जाकर चेक कीजिएगा, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन है, गृह मंत्री अमित शाह ने कहाँ पर हाईटेक पुलिस हेडक्वार्टर का उद्घाटन किया है? ऐसे प्रश्न एग्जाम में खूब पूछे जाते हैं। तो गृह मंत्री अमित शाह ने भारत का जो हाईटेक पुलिस हेडक्वार्टर है इसे अहमदाबाद में स्थापित किया है, इसका उद्घाटन किया है। और इसकी लागत कितनी आ रही है? 140 करोड़ रुपए। अक्टूबर 2024 में SCO के काउंसिल ऑफ हेड्स ऑफ गवर्नमेंट की बैठक कहाँ पर आयोजित की गई? तो शंघाई सहयोग संगठन SCO का जो council of heads of government की बैठक हुई है यह इस्लामाबाद पाकिस्तान में हुई है। आपको याद होगा कि जुलाई 2024 में SCO यानी कि शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बैठक कजाकिस्तान में हुई थी, जिसमें भारत की ओर से कौन गए थे? विदेश मंत्री एस जयशंकर गए थे। हाल ही में किस राज्य में Bio CNG संयंत्र वाली भारत की पहली आधुनिक गौशाला का उद्घाटन किया गया? तो ये Bio CNG वाली भारत की पहली आधुनिक गौशाला है और इसका उद्घाटन किया गया है मध्य प्रदेश में। प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में लाल टिपारा गौशाला का उद्घाटन किया गया है, यानी कि इस गौशाला का नाम क्या है? लाल टिपारा। आईओसी के सीएसआर फंड से 32 करोड़ रुपए की लागत से इसे तैयार किया गया है। चागोस द्वीप, ये याद रखना क्योंकि चागोस एक रोग भी होता है, तो चागोस द्वीप के बारे में बात हो रही है। चागोस द्वीप समूह को मारीशस को सौंपने पर कौन सहमत हुआ है? तो ब्रिटेन, ये भी याद रखना। और किस राज्य में भारत के पहले सुपर कैपेसिटर संयंत्र का अनावरण किया गया? तो केरला में। एक अक्टूबर 2024 को केंद्र सरकार ने कितनी भारतीय भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा ये। तो अब कुल शास्त्रीय भाषाएं कितनी हो गई हैं? 11 हो गई हैं, ठीक है। और हाल ही में यानी कि एक अक्टूबर को पांच भाषाओं को शास्त्रीय भाषाओं का दर्जा और प्रदान किया गया है। ये भाषाएं कौन-कौन सी हैं? मराठी, आसामी, बंगाली, पाली और प्राकृत। इसके पहले जो छह भाषाएं थीं उनमें तमिल, संस्कृत, कन्नड़, तेलुगु, मलयालम और उड़ीसा। तो अब कुल शास्त्रीय भाषाएं हो गई हैं कितनी? 11 हो गई हैं। तमिल पहली शास्त्रीय भाषा का दर्जा पाने वाली भाषा थी जिसमें जिसे जो है 12 अक्टूबर 2004 में शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया था। तो पहली भाषा थी तमिल।
और ओडिया को 2014 में यह दर्जा प्रदान किया गया। तो 2024 में कुल पाँच नई भाषा जोड़ी गई हैं, अब कुल हो गई हैं शास्त्रीय भाषाएं कितनी, 11 हो गई हैं। हाल ही में जारी शहरी शासन सूचकांक में टॉप पर है केरल। ये याद रखना कि शहरी शासन सूचकांक जारी किया गया है और इसे जारी कौन किया है, तो प्रजा फाउंडेशन। ये मुंबई का एक एनजीओ है जिसने शहरी शासन सूचकांक को जारी किया है। इसमें केरल को उसने टॉप पर रखा है। हाल ही में विश्व का चौथा देश कौन सा बन गया है जिसका विदेशी मुद्रा भंडार 700 बिलियन डॉलर के पार है? तो ये है हमारा प्यारा भारत। पहले स्थान पर चीन है, फिर यूके, फिर जापान और अब भारत भी उस श्रेणी में शामिल हो गया है जिसका विदेशी मुद्रा भंडार 700 बिलियन के पार है। क्वाड कंट्रीज के बीच एक मालाबार युद्धाभ्यास होता है, तो याद रखना कि 2024 का जो मालाबार युद्धाभ्यास है इसमें कुल मिला के चार देश शामिल होते हैं, भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया। तो 2024 में ये जो आयोजन है ये विशाखापत्तनम में किया गया है। कहाँ पर? विशाखापत्तनम में। हाल ही में पर्यावरण और वन्यजीव पर बारहवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव वातावरण कहाँ पर आयोजित किया गया? वातावरण ये नाम दिया गया है इसको, तो इसका आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। ठीक है, ये बारहवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव है जो कि पर्यावरण और वन्यजीवों पर आधारित है। इसको नाम दिया गया है वातावरण। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया? नई दिल्ली में। हाल ही में महात्मा गांधी की 155वीं जयंती पर बापू टावर का उद्घाटन किया गया है बिहार में। तो बापू टावर कहाँ पर बना है? बिहार में, बिहार के पटना में। हाल ही में दुनिया की पहली बायोनिक आंख जिसको नाम दिया गया है जेनेरिस बायोनिक विजन, जेनेरिस बायोनिक विजन system को कहाँ पर विकसित किया गया है? तो ऑस्ट्रेलिया में। और डीआरडीओ ने चौथी पीढ़ी की वायु रक्षा प्रणाली जिसका नाम है वसोराट्स, तो वसोराट्स का सफल परीक्षण कर लिया है कहाँ पर? राजस्थान में। ठीक है, और ये जो वसोराट्स है इसका फुल फॉर्म भी है very short range air defence system. हाल ही में आठवीं महिला एशिया हाकी चैंपियंस ट्रॉफी 2024 का शुभंकर लॉन्च किया गया है, इसका नाम है गुड़िया। तो ये है हमारी प्यारी गुड़िया, ये मस्कट है। एशिया हाकी चैंपियंस ट्रॉफी 2024 जो कि क्रम में कितनी होगी? आठवीं होगी, संस्करण इसका आठवां है और ये महिलाओं के लिए होगा। तो आठवीं महिला एशिया हाकी चैंपियंस ट्रॉफी 2024 का शुभंकर लॉन्च किया गया है, इसका नाम है गुड़िया। और देखो ये जो खेल है इसका आयोजन राजगीर में किया जाएगा 11 से लेकर 20 नवंबर के बीच में। संस्करण इसका आठवां है। मस्कट का नाम गुड़िया है और बिहार के राजकीय पक्षी गौरैया से प्रेरित है। इसका एक लोगो भी जारी, भी जारी किया गया है। लोगो में जो है ये बोधि वृक्ष और हॉकी स्टिक को शामिल किया गया है। तो याद रखना कि जो आठवीं एशियाई पुरुष हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी हुई थी ये तो महिलाओं की है, बात यहाँ पर हम कर रहे हैं आठवीं एशियाई पुरुष हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी 2024 का आयोजन ये चीन के हुलुन बूडर में किया गया था और इसे जीता था किसने? भारत ने। तो, तो फ्रेंड्स जो बाकी के प्रश्न हैं उनको हम डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। और ये पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप हमारा जो टेलीग्राम चैनल है उस पर चले जाइए, आपको पीडीएफ मिल जाएगी। Thank you, please do like and share.